मैं नेहा स्वागत करती हूँ आपका live India har pal में। इस वक्त मैं मौजूद हूँ लोबिन हेंब्रम के आवास में, जहाँ जी हाँ मैं बता दूं कि दल बदल के मामले में इनकी विधायकी अब रद्द कर दी गई है। साथ में मांडू विधायक जेपी पटेल की भी विधायकी रद्द कर दी गई है। हम सीधे जुड़ेंगे लोबिन हेंब्रम से और बात करेंगे इनसे। आ, क्या कुछ कहेंगे सर, आपकी विधायकी जो है दल बदल मामले में रद्द कर दी गई है?
देखिए, दल बदल का कोई मामला ही नहीं बनता है।
जी।
काहे कि हमने किसी पार्टी में ज्वाइन नहीं किया, तो हम तो इंडिपेंडेंट लड़े थे, तो ठीक है, अगर इंडिपेंडेंट लड़े थे तो अगर पार्टी इसको गलत समझती है, क्योंकि ऐसा भावना मेरा भावना नहीं था, हम उस क्षेत्र को बचाना चाहते थे और लोगों के कहने के मुताबिक ने हम ये किया।
जी बिल्कुल।
बाज़ाब्ता इसका इन्फॉर्मेशन हमने पार्टी को भी दिया था, लेकिन जीत हार होती है, अलग बात है, बट ये किसी दल में हम जुड़ने का काम नहीं किए। और शुरू से हम इस पार्टी को जो के रखे, 95 में हम इंडिपेंडेंट जीते, फिर भी हम पार्टी को जो के रखे, हम कहीं दूसरे दल में नहीं गए। और आज हमारी विधायकी चली गई, तो एक तरह से समझिए ये हम जनप्रतिनिधि हैं, ये लोकतंत्र का हत्या हुआ है। और सेम हमारे ही तरह चमरा लिंडा जी भी लड़े थे, निर्दलीय लड़े थे, उस पर कार्रवाई नहीं हुई।
जी। जी।
तो कानून तो सबके लिए बराबर होता है, अगर होता तो दोनों का होता, लेकिन सेम वही केस है और उसको उस पर कुछ नहीं हुआ।
जी।
और मेरा हमारा विधायकी लोग ने ही कर दिया, बर्खास्त कर दिया। तो एक तरह से बेस्ट होकर के काम किया जा रहा है। आखिर चूँकि हम सदन के अंदर में झारखंडियों के हित में, आदिवासी मूलवासियों के हित में हम बराबर आवाज़ उठाते रहे हैं और इसीलिए हम इन लोगों के आँख का किरकिरी भी बने हुए हैं।
जी। जी, तो कहीं ना कहीं ये भी कहा जा सकता है लोबिन दा कि ये राजनीति का एक पहलू है।
बिल्कुल बिल्कुल, ये राजनीति से प्रेरित है। और ये इतना आनन फानन में, जबकि विधानसभा सत्र शुरू होने वाला है और एक दिन आधा दिन पहले हमको रोका गया। ठीक है, कम से कम सत्र में जो हमने क्वेश्चन दिया है, यहाँ के गरीब लोगों का जो सुख दुख है उसके बारे में हमने क्वेश्चन किया है, तो कम से कम इतना तो छोड़ सकते थे कि विधायक लेना ही था तो कम से कम ये तीन चार दिन का जो सदन चलता था दो तारीख तक, कम से कम उसमें हमको आने देना चाहिए था। बाद में हम कर देते, कोई दिक्कत नहीं थी, क्योंकि हम जनप्रतिनिधि हैं और बहुत सारा सवाल हम किए हैं, तो आखिर वह सवाल कौन करेगा और सरकार क्या जवाब देगी। तो इसके बाद हमारा विधायक चला जाता, कोई दिक्कत नहीं था। लेकिन विधायक बन के आए हैं, लोगों ने हमको वोट दे के जिताया है और उनकी समस्याओं को हमने सदन में रखा है, हमने क्वेश्चन दागा है, तो उसका कम से कम सोच विचार किन लोगों को करना चाहिए था।
जी, आप लोगों के खिलाफ विधानसभा के इस फैसले के बाद आप लोगों की आगे की रणनीति क्या होगी?
देखिए, आगे की रणनीति तो अब हम चूँकि छः साल के लिए निष्कासित हैं और छः साल के लिए निष्कासित हैं वो भी माने गलत तरीके से निष्कासित अगर आप करते हैं तो सबसे पहले हमको शोकोज करते, आप शोकोज करने के बाद हम अपना स्पष्टीकरण देते, अगर उसमें संतुष्ट नहीं होते तो फिर उसमें सेंट्रल कमेटी निर्णय लेती और उसमें माननीय गुरु जी का अनुमोदन होता तो फिर कार्रवाई होती।
जी। जी।
जो सिस्टम है, जो नियम है। बट ये लोग तो व्हाट्सएप मैंने ये सोशल मीडिया में इन लोगों ने हमको ये किया है, टारगेट किया है, तो उसमें हमको बर्खास्त किया है।
टारगेट किया।
तो ये नियम ऐसा नहीं है।
तो लोबिन दा विधानसभा चुनाव होने वाला है, तो क्या अब निर्दलीय लड़िएगा आप चुनाव, ये कहा जा सकता है?
लेकिन देखिए, हम अभी यहाँ से जाएंगे और पूरे क्षेत्र के, बोरियो विधानसभा क्षेत्र के जितने हमारे कार्यकर्ता हैं, जितने वरिष्ठ लोग हैं, उन लोगों से सलाह मशवरा करेंगे। अगर उन लोगों का मशवरा करके जी आएगा कि नहीं ऐसे लड़ना है वैसे लड़ना है, उस हिसाब से किया जाएगा। लड़ाई तो लड़ेंगे हम, लड़ाई तो एकदम लड़ाई, निर्दलीय लड़ेंगे या कोई भी पार्टी से लड़ेंगे, लेकिन लड़ाई हम लड़ेंगे, समझे ना?
लड़ाई लड़ेंगे, ये निर्दलीय लड़ेंगे। जी।
ठीक।
निर्दलीय लड़ना है, कोई भी पार्टी से चुनाव लड़ना है, लेकिन हार नहीं मानना है, भले आप मेरी सदस्यता रद्द कर दीजिए।
क्यों हार मानेंगे, क्यों हार मानेंगे, क्यों हार मानेंगे? आज जो पब्लिक हमको वोट दे के जिताया है तो आज तो वो लोग खुश हैं हम पर, लेकिन बहुत नाराज भी हो गई। बहुत बार बार फोन आ रहे कि ये क्या हो गया, कैसे हो गया, क्यों हो गया ऐसा। तो चलिए, निर्णय लिया है, अच्छी बात है, बट हम मिट्टी से जुड़े हुए आदमी हैं और हम लगातार संघर्ष करते रहेंगे। और ये जब तक हमारे खून में एक कतरा, इस शरीर में एक एक खून का कतरा रहेगा, हम आंदोलन भी करेंगे और इसको हम सरकार के अगेंस्ट में हम लड़ाई लड़ते रहेंगे। क्योंकि सरकार का ही ये बयान था, माननीय मुख्यमंत्री का ही मैनिफेस्टो था, तो क्या दिक्कत है?
जी जी।
आप नहीं करोगे तो हम चुपचाप रहेंगे पार्टी में रह करके, ऐसा संभव नहीं है।
तो इस बार पार्टी के खिलाफ आप खड़े हो रहे हैं, ये भी कहा जा सकता है, पार्टी के खिलाफ खड़े होकर के अब चुनाव लड़ना है, ये सोच लिए हैं।
हाँ, तो जब पार्टी से जब पार्टी पार्टी जब पार्टी जब हमको निष्कासित कर दिया है तो हम लड़ेंगे, पार्टी के खिलाफ लड़ेंगे, और क्या।
हम्म। जी जी। और ये कहेंगे कि सरकार के कार्यकाल के अब पाँच साल पूरे होने वाले हैं, क्या लगता है कि सरकार के कार्यकाल में कितनी सारे कामों को अंजाम दे दिया गया और कितने सारे काम जो थे वो निलंबित रह गए हैं अब तक?
देखिए, जो मूल मूल काम था, जो यहाँ के लोगों के हित की हित की जो बात है, जो मूल काम था वो तो नहीं हो पाया।
यहाँ पर आप देख रहे हैं, देखिए यहाँ पर जो आदिवासी है, मूलवासी है, ज़मीन पर आधारित है, ज़मीन पर वो लोग जिंदा है।
जी।
तो ज़मीनें जब लुटा रहा है, जब एक्ट हो, एक्ट को भी आप बना सकते से लागू नहीं कर पा रहे हैं, तो आप क्या किए?
जी।
आपने वचन दिया था ना लोगों को, हम S P T R C को हम धरातल पर उतारेंगे, यही चीज़ हम सदन में बोलते रहे थे। और यहाँ पर आपने आस्था नीति आपने नहीं बनाया, आपने नियोजन नीति नहीं बनाया, आपने पी पैसा एक्ट लागू नहीं किया, तो जो यहाँ के लोगों के लिए जरूरी है ये सारा चीज़, इस बात को हम बराबर इस बात को उठाते रहे, तो फिर नहीं किया। अभी आप आस्था नीति नहीं बनाए, अभी आप नियुक्ति पत्र बांटे, अट्ठाईस में थे, अट्ठाईस में से सत्रह आप बाहर के लोगों को आप लोग ले लिए।
बिल्कुल, ये बात जो है लोबिंदा बिल्कुल लोग उठा रहे हैं कि नियुक्ति पत्र जब बांटा जा रहा था तो बाहरी लोगों को नियुक्ति पत्र दी जा रही है, तो इस तरह के रवैये क्यों अपना रही है सरकार?
बाहरी लोग थे तो बाहरी लोग हैं। देखिए
और अगर बात की जाए तो जैसे यहाँ के सहायक पुलिसकर्मी, उस पर भी लाठीचार्ज हो रहा है, पारा शिक्षक है उस पर भी लाठीचार्ज हो रहा है, आंदोलन करना तो सबका अधिकार है, फिर इस तरह के रवैये क्यों अपना रही, बाहरियों को नौकरी दे रही है और जो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मेहनत मशक्कत करके नौकरियाँ पाए उनको धरने पर बैठना पड़ रहा है, लाठियाँ खानी पड़ रही है।
देखिए, आने वाले समय में तो सरकार को बहुत महंगा पड़ेगा जो जो कर रहा है ना।
जी।
आप यहाँ के हमारे जितने हैं स्टूडेंट हैं, चाहे गर्ल्स हो चाहे बॉयज़ हो, आज लोग कितना मेहनत करके पढ़ाई किए हैं, डिग्री हासिल किए हैं, लेकिन आज इन लोगों को नौकरी दे करके बाहर के लोगों को नौकरी किया दिया जा रहा है। ये क्या हो रहा है इस झारखंड राज्य में? आज इसके पहले टीचर का बहाली हुआ, उसमें भी बाहर के लोग आए।
जी।
तो यहाँ ज़मीन भी लुटाएगा, नौकरी भी लुटाएगा, सारा चीज़ लुटाएगा। यहाँ पहाड़ लुटा रहा है, कोयला लुटा रहा है, पत्थर लुटा रहा है, बालू लुटा रहा है, लोगों को बालू नहीं मिल रहा है। तो ये तो सरकार का प्राथमिकता काम है ये सब, लेकिन पता नहीं क्या करेगा ये लोग।
तो ये भी लोबिंदा, ये भी कहा जा सकता है कि मार खाए घर के लोग और नौकरी ले जाए बाहर के लोग,
वही तो हो ही रहा है ना, ऐसी बात को हम बोलते हैं, इसीलिए इन लोगों को पेट में दर्द होता है। और आनंद फानन ने इन लोगों सदन के पहले हमारा विधायकी खत्म किया है।
यानी कि बात यही देखी जा सकती है कि लोबिन हेंब्रम जो है मुद्दे की बातों को लेके सदन तक पहुंचते हैं, जनता की बातों को लेके सदन तक पहुंचते हैं, तो उनको बस एक टारगेट कर लेना है कि वो दल बदल का मामला है, इस पे तो उनकी विधायकी रद्द कर दी जाए। जिसे देखा जाए तो आपकी विधायकी चली गई इस पे कि आप जो विधानसभा सत्र चल रहा है उस पे आप अपनी बातों को ना रख पाए, जनता की जो मुद्दे हैं उसमें आप उस बातों को ना रख पाए और वो ध्यान जो है वो भटकते रहे, ध्यान भटकाने का काम किया जा रहा है।
वही हुआ, वही वही हुआ ना, वही हुआ। अरे हमारा विधायकी भी अगर आपको लेना ही लेना था, कोई दिक्कत नहीं था। ये चार पाँच दिन का सत्र था, छब्बीस से लेकर के दो तारीख तक का, कम से कम इसमें तो हमको समय देना चाहिए था कि हम जनता के सवाल को हम दागे हैं, जनता के सवाल को हम रखे हैं सदन के अंदर में, क्वेश्चन में रखे हैं, बहुत तरह का क्वेश्चन है, तो कम से कम उसको जवाब तो मिल जाता है।
संतुष्ट हो जाते, हमारे लोग भी संतुष्ट हो जाते कि हाँ फलाना हमारे माननीय विधायक ने इस सवाल को रखा था जो जो आज सरकार ने उसको पहल किया और इसका फायदा लोग को। तो ये सारा चीज़ करना था तो इतना जरूरी क्या था, क्यों इतना बड़ा इतना हड़बड़ाने का बात इस पाँच चार पाँच दिन के लिए करना ही तो करना था, सदन के बात करते हैं।
जी। सरासर तो ये तो फिर एक तरफ से देखा जाए तो राजनीति ही खेल है ये।
बिल्कुल राजनीतिक खेल है, बिल्कुल राजनीतिक खेल है, सारे लोग इस बात को समझ रहे हैं। और ये हमारे जो स्पीकर साहब हैं, हम तो बहुत अच्छा समझते थे, इम्पार्शियली होते हैं प्रयाग करीब करीब सभी जितना हमारे स्पीकर होते हैं, लेकिन इम्पार्शियली नहीं है, ये दबाव में काम किए हैं।
दबाव में काम जी लोबिंदा, एक और बात कहूँगी कि जब विधानसभा सत्र अभी आज ही शुरू हुआ है, लेकिन वहीं अगर रास्ते में जब रास्ते पे हम लोग गुजर रहे थे रास्ते से, तो वहीं पे हमने देखा कि मानव श्रृंखला बना करके जितने भी आदिवासी थे सब कोई अपनी अपनी मांगों को लेकर बैठे हुए थे कि जल जंगल से जुड़ा मामला हुआ, उन्नीस सौ बत्तीस खतियान नियोजन नीति हो या फिर जंगल ज, जमीन बचाओ, कई ऐसे मामले थे, सरना धर्म कोड का बात कर लीजिए या फिर कई ऐसे मामले थे जिसको लेकर के वो लोग आज मानव श्रृंखला बनाकर लंबी कतार में सभी कोई लाइन में थे।
ठीक,
तो उन लोगों का कहना है कि जब आदिवासियों की सरकार है, जब hemant soren आदिवासी का बेटा है, तो फिर आदिवासियों की मांगों पर गौर क्यों नहीं कर रहा है वो?
ये लोग आदिवासी विरोधी है, सीधी सी बात। आदिवासी का वोट लेते हैं और आदिवासी का विरोधी विरोध भी करते हैं। माने काम नहीं करना, इसका मतलब लोगों को दरकिनार करके आप सरकार चला रहे हो।
जी।
कौन लोग नहीं देख रहा है? आज आदिवासी को जमीन लुटा रहा है, यहाँ का मूलवासी को जमीन लुटा रहा है, यहाँ पर आदिवासियों का नौकरी लुटा रहा है, नौकरी आप दे रहे हो गलत तरीका से, ये क्या हो रहा है? तो लोग तो अपना मांग तो रखेंगे ही। मानव श्रृंखला के माध्यम से लोगों ने किया, आप करोगे तो करो, नहीं करोगे तो सरकार में हो।
जी। आदिवासियों की जनसंख्या जो है वो कम हो रही है।
बिल्कुल कम हो रही है।
जी।
और ये झारखंड मुक्ति मोर्चा ये वोट बैंक बना रही है।
तो उसे संरक्षित करने के लिए क्या करेंगे दादा आप लोग?
देखिए, ज़्यादा से ज़्यादा क्या करेंगे, ये तो सरकार का काम है। तो ये सरकार नहीं करेगा तो इसको सरकार बदलना पड़ेगा। आखिर सरकार का काम है, सरकार का काम है ना कि आदिवासियों की जनसंख्या खत्म हो रहा है, आदिवासियों की जनसंख्या खत्म है, आदिवासी से लोग शादी कर रहे हैं और बहुत तरह का बात है, जमीन भी लुटा रहा है, लड़की लोगों को भी लूट के ले जा रहा है।
सरकार को बदलना होगा। जी।
तो ये सब बर्दाश्त से बाहर है, ये सब सरकार को करना चाहिए। आप ये सिर्फ केंद्र सरकार को थोपते हैं, तो केंद्र सरकार को क्या क्या नहीं किया वो ठीक है, लेकिन आपका यहाँ क्या मतलब, केंद्र सरकार अगर वहाँ वहाँ नहीं रोका तो क्या आप यहाँ उसको खुले खाम छोड़ दीजिएगा?
जी।
हाँ, आज आदिवासी लड़के का शादी कर रहा है लोग,
झारखंड की कुछ जिलों की डेमोग्राफी वो बदल रही है।
और यहाँ मुखिया और और यहाँ मुखिया, जिला परिषद, पंचायत समिति सब बढ़ रहे हैं वही लोग। तो इन लोगों का इस तरह से लगातार जो आबादी भी बढ़ रही है, दूसरी बात है कि कंट्रोल करना है, पर बट अधिकार भी यहाँ यहाँ का इन लोगों का जो लूटा रहा है, बताइए कैसे हो जाएगा?
जी।
तो ये सब बहुत गलत है, इसको कोई नहीं देख रहा है यहाँ। तो क्या बोलिएगा, मतलब एक तरह से रोना आता है कि यहाँ पर कितने लोग कितने लोग बाहर चले गए, कितने लोग विस्थापित हो गए, कहाँ जगह जमीन विस्थापन भी नहीं हुआ उन लोगों का, कौन खोजेगा उन लोगों को? गलत तरीके से चल रहा है, मान से चल रहा है।
दादा, झारखंड के कुछ जिलों की डेमोग्राफी बदल रही है, किसकी गलती देखते हैं इसमें?
देखिए, गलती तो है, कैसे लोग आ रहे हैं, केंद्र को भी देखना चाहिए और साथ साथ राज्य को भी देखना चाहिए। Thank
लेकिन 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 वही बात करें तो बीजेपी घुसपैठियों को लेकर के भी सवाल खड़े कर रही है।
एकदम जो सही है तो क्यों नहीं खड़ा करेगा? लेकिन आप बैंक बैंक बोर्ड बना करके आप चुपचाप रहिएगा, आँख के सामने लोगों का माने इस तरह से अधिकार का हनन हो रहा है।
कौन बना रही बैंक वोट, क्या लगता है कौन बना रहा बैंक?
पार्टी झारखंड मुक्ति मोर्चा क्यों नहीं कार्रवाई हो रही है?
झारखंड मुक्ति मोर्चा जी।
आज यहाँ पर हर जगह आदिवासी को मार पीट के लोग,
वो तो लोबिंदा लोबिंदा वो तो डायरेक्ट बोल रही है केंद्र सरकार का जिम्मा है, केंद्र सरकार जाने, सीधा बोल रही है। आज भी बन्ना गुप्ता ये बात बोल रहे थे।
केंद्र सरकार केंद्र सरकार का है बॉर्डर पर रोकना, ये केंद्र सरकार का काम है।
जी जी
तो जितने लोग पार हो गए तो क्या उसको छुट्टा छोड़ दीजिएगा स्टेट गवर्नमेंट?
जी।
हैं, क्यों नहीं कार्रवाई हो रही है? चलिए, बिल्कुल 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 वोट बैंक, वोट बैंक और कुछ नहीं।
तो सिर्फ वोट बैंक बढ़ाने का ये झारखंड मुक्ति मोर्चा जो है अपना रही है ये वोट बैंक।
चाहे आदिवासी जाए जहन्नुम में, उसे कोई मतलब नहीं।
तो आदिवासी जाए जहन्नुम में, इस तरह की शब्दों का प्रयोग किया लोबिन हेंब्रम ने, और कहीं ना कहीं झारखंड मुक्ति मोर्चा से अब वो नाराज चल रहे हैं। साफ तौर पे उन्होंने ये भी बात कही कि उनकी विधायकी जानबूझ करके एक साजिशों के तहत रद्द की गई है, चूंकि विधानसभा सत्र आने वाला था और यही देखते हुए इनकी विधायकी चली गई, इनकी विधायकी रद्द कर दी गई। चूंकि ये जो होता है मेन मुद्दे जो होते हैं, कई ऐसी खास बात होती है जो ये सदन के अंदर उठाते हैं, लोगों की समस्या को उठाते हैं, लीगल बात करते हैं, जो झारखंड मुक्ति मोर्चा को ये बातें जो है रास नहीं आई, जिसे लेकर के लोबिन हेंब्रम की विधायकी रद्द कर दी गई, जिसको लेकर के ये पार्टी से काफी नाराज भी नजर आए। वहीं उन्होंने ये भी कहा कि आने वाले जो विधानसभा चुनाव है ये बिल्कुल निर्दलीय फिर से चुनाव लड़ेंगे और जनता का इनका समर्थन भी रहेगा। जनता झारखंड मुक्ति मोर्चा से अब काफी नाराज भी चल रही है। ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहे live India har pal के साथ। अपने सहयोगी विशाल के साथ मैं नेहा, रांची से।